देखिए, आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो कि अलग अलग ज़िलों से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। तो जिला लेवल की जो भी भर्ती आती है उसके बारे में आपको हम जानकारी देते रहते हैं। अभी जो है सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट के तहत देखेंगे तो बिहार के लगभग सभी ज़िलों में अलग अलग पदों पे जो है भर्ती निकाली जा रही है। जैसे कि मान लीजिए एमटीएस का पोस्ट हो गया, डेटा एंट्री ऑपरेटर का पोस्ट हो गया, या फिर यूँ कह लें कि कंप्यूटर सहायक का पोस्ट हो गया, अकाउंटेंट का पोस्ट हो गया, विभिन्न प्रकार के जो है पदों पर यहाँ पे भर्ती हो रही है। सो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, आप किसी भी ज़िले के अंतर्गत आते हैं तो आप अपने ज़िले की जो नोटिफिकेशन है उसको कैसे निकालेंगे। और कमाल की बात यह है ना कि कुछ जिला ऐसा है ना जहाँ पे ऑनलाइन आवेदन लिए जा रहे हैं और कुछ ज़िले में जो ऑफलाइन भी आवेदन हो रहे हैं। तो ऑनलाइन आवेदन जो ज़िले में हो रहे हैं उसका जो है फॉर्म भर के बताएंगे कैसे जो है आपको ऑनलाइन आवेदन करना है। और इसके रिगार्डिंग हम बात करेंगे कि कौन से पोस्ट के लिए क्वालिफिकेशन क्या है, किस तरह से आपका सिलेक्शन होगा, और इसमें किसी प्रकार की कोई भी आपको एग्जामिनेशन फ़ी नहीं देना है, मतलब कि free of cost, no exam no fee, सीधी आपका भर्ती होने वाला है। तो सभी जानकारी को हमने इस वीडियो में कवर किया हुआ है, तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखेंगे और वीडियो को लाइक जरूर करेंगे क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं।
देखिए, सबसे पहले आप अपने कंप्यूटर के ब्राउज़र में easy to net dot com search करेंगे और इसको यहाँ से ओपन कर लेंगे, ठीक है। ओपन करने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो आपको जो है ईजिली इसका जो लिंक है ना देखने को मिल जाता है। जैसे देख सकते हैं कि बिहार में जो सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट की भर्ती चल रही है या फिर वन टॉप स्टॉप सेंटर की भर्ती चल रही है, वो सभी का जो है जानकारी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। और आपको बता दें कि बिहार के लगभग जो है सभी जिलों में यहाँ पे भर्ती चल रही है और कुछ जिला ऐसे हैं जिसमें जो है ऑनलाइन आवेदन आप कर सकते हैं, जिसकी जानकारी हम बताएंगे और ऑनलाइन आवेदन करके भी आपको दिखाएंगे, ठीक है। नीचे आने के बाद यहाँ पे सबसे पहले क्या करना है कि आपके ज़िले में भर्ती है या नहीं है उसकी जानकारी आपको चेक करना है, जिसका जो है दो माध्यम है जिसके माध्यम से आप चेक कर सकते हैं। पहला है कि आप आईपीआरडी का जो पोर्टल होता है उसके माध्यम से भर्ती की जानकारी चेक कर सकते हैं, और दूसरा जो है डिस्ट्रिक्ट का जो एनआईसी वाला पोर्टल होता है उसके माध्यम से आप चेक कर सकते हैं। तो आईपीआरडी से चेक करना चाहते हैं तो इस पर आपको क्लिक करना होगा, और डिस्ट्रिक्ट वाला जो पोर्टल है ना उससे चेक करना चाहते हैं तो इस पर आपको क्लिक करना होगा, ठीक है। तो सबसे पहले आईपीआरडी से हम बताते हैं। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, टाइप सेलेक्ट करना है और कब से लेकर कब तक की जो है भर्ती आप देखना चाहते हैं। जैसे कि मैं फरवरी एक से लेकर पाँच मार्च तक देखना चाहता हूँ और यहाँ पे मैं रिक्रूटमेंट ही सिलेक्ट करूँगा क्योंकि जो भी भर्ती आती है वो रिक्रूटमेंट के अंतर्गत ही आती है। सर्च के बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे social welfare department, social welfare department अलग अलग जिला का नाम लिखा गया है, ठीक है। तो ऑलमोस्ट देखेंगे तो सभी जिला में यहाँ पे भर्ती चल रहा है। जैसे कि हम मुंगेर की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं कि मुंगेर में भी भर्ती चल रहा है। तो आप यहाँ पे अपने ज़िले की जानकारी चेक करेंगे और यहाँ पे डाउनलोड का बटन मिलेगा जिस पे क्लिक करके आप जो है डाउनलोड कर सकते हैं, भर्ती की जानकारी को चेकआउट कर सकते हैं कि भर्ती में कौन कौन से पोस्ट है, क्वालिफिकेशन क्या है, कितना आपको सैलरी दी जाएगी और साथ ही साथ ऑनलाइन आवेदन करना है या फिर मेल के माध्यम से ऑफलाइन आवेदन करना है, तो उसको भी आप चेक कर लेना। दूसरा तरीका मैंने आपको बताया कि यहाँ पे एनआईसी वाला जो पोर्टल है इस पर क्लिक करेंगे तो बिहार के जितने भी एनआईसी वाले पोर्टल हैं अलग अलग और ज़िलों की, वो आपको देखने को मिल जाएगा। तो बेसिकली आप जिस भी ज़िले के अंतर्गत आते हैं उस ज़िले का ऑफिशियल पोर्टल पे आपको जाना होगा। जैसे कि मैं मुंगेर का दिखाना चाहता हूँ तो मुंगेर के बटन पर क्लिक करूँगा, यहाँ पे एक नोटिस का सेक्शन मिलेगा और यहाँ पे रिक्रूटमेंट का सेक्शन मिलेगा, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे तो इसमें जो भी भर्ती है, जैसे देख सकते हैं कि यहाँ पे वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट के तहत एक भर्ती चल रही है और दूसरा यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका जो है women and child development corporation के तहत ये दोनों भर्ती चल रही है, जिसमें एक जो है वन स्टॉप सेंटर के लिए चल रही है और दूसरा देख सकते हैं कि यहाँ पे हब फॉर एम्पावरमेंट के लिए यहाँ पे चल रही है, जो कि वुमेन स्कीम के तहत यहाँ पे चल रही है। दोनों का जो है फॉर्म भरने का जो डेट है ना इकतीस मार्च तक ही रखा गया है, तो आप यहाँ पे फॉर्म को भरेंगे और नोटिफिकेशन को भी आप यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। तो इस तरह से अपने ज़िले की जो भी पोर्टल है वहाँ पे जाकर, नहीं तो यहाँ से भी आप आईपीआरडी से चेक कर सकते हैं आपके ज़िले का जो नाम यहाँ पे लास्ट में दिया गया होगा, तो समझिए कि उसी ज़िले से भर्ती यहाँ पे आई हुई है, ठीक है। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि कुछ जिला ऐसे हैं ना जहाँ पे आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं और कुछ जिला ऐसे हैं जहाँ पे आपको ऑफलाइन आवेदन करना होगा। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए यहाँ पे हमने जो है लिंक दिया हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है कुछ इस तरह से पोर्टल आएगा। यहाँ पे क्लिक here to register के बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे जैसे कि दरभंगा, जहानाबाद, कैमूर, लखीसराय, मधुबनी, मुंगेर, मुजफ्फरपुर, सारण, सुपौल से आप आते हैं तो ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। बाकी अदर किसी ज़िले से आते हैं तो वहाँ की नोटिफिकेशन को निकालेंगे और आप जो है ऑफलाइन जो भी मेल के माध्यम से जिस तरह से आवेदन करने के लिए बोला गया है उसके माध्यम से आपको आवेदन करना होगा, ठीक है। तो इसमें बेसिकली हम बात कर रहे हैं मुंगेर की, तो मुंगेर का जो नोटिफिकेशन है आप यहाँ से डाउनलोड करेंगे तो देखेंगे तो इसमें जो है विभिन्न प्रकार के पोस्ट है जो कि सबींदा के आधार पे आपका भर्ती होने वाला है। देखिए सबसे पहले पोस्ट का यहाँ पे नाम दिया गया है, कितने पदों पे भर्ती है, क्वालिफिकेशन क्या है, और सब में जो देखेंगे ना तो अनुभव भी मांगा गया है और सैलरी भी यहाँ पे बता दी गई है कितना सैलरी आपको दी जाएगी। तो इस पोस्ट को आप पढ़ेंगे, देख सकते हैं कि यहाँ पे कर्मी रसोईया का जो है पोस्ट है मैट्रिक पास पे है, सुरक्षा प्रहरी का पोस्ट है मैट्रिक पास पे है। इस तरह से देखेंगे यहाँ पे कंप्यूटर ज्ञान युक्त कार्यालय सहायक का पोस्ट है जो कि यहाँ पे कंप्यूटर या फिर IT में आपने डिप्लोमा किया हुआ है, तीन वर्ष का कार्य अनुभव है तो फॉर्म को भर सकते हैं। तो इस तरह से जो नोटिफिकेशन को रीड आउट करेंगे और इसमें एज लिमिट बताया गया है कि कुछ पोस्ट के लिए अठारह वर्ष, कुछ पोस्ट के लिए इक्कीस वर्ष कम से कम उम्र होना चाहिए और बाकी अधिकतम उम्र यहाँ पे दिया गया है जिसको देखेंगे। और पूरी तरह से जो आपका सबींदा आधारित भर्ती होने वाला है और इसमें आपका जो है इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू के माध्यम से आपका सिलेक्शन की जाएगी। अब सभी जानकारी को पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा। यहाँ पे पाँच तीन दो हज़ार चौबीस से लेकर उन्नीस तीन दो हज़ार चौबीस के बीच में आप फॉर्म को भर पाएंगे, ठीक है। ये आपका पहला भर्ती हो गया। इसमें देखेंगे तो एक दूसरा भर्ती भी है, यहाँ पे देख सकते हैं। तो इसमें देखेंगे तो अलग अलग प्रकार के जो है पोस्ट है, जैसे कि जिला मिशन कोऑर्डिनेटर का पोस्ट है, जेंडर स्पेशलिस्ट का पोस्ट है, लेखा सहायक का पोस्ट है, डेटा एंट्री ऑपरेटर का पोस्ट है, एमटीएस का पोस्ट है। तो सभी के सामने जो है क्वालिफिकेशन भी दिया गया है, कितना आपको अनुभव चाहिए उसकी जानकारी दी गई है और साथ ही साथ यहाँ पे देखेंगे तो इसका जो है सैलरी वगैरह वगैरह मेंशन की गई है। बाकी आपका वही रहेगा उम्र वगैरह वगैरह।
और उसी तरह का आपका सिलेक्शन भी होगा, ठीक है। और देख सकते हैं कि इसका भी आवेदन जो है पाँच तीन दो हज़ार चौबीस से लेकर उन्नीस तीन दो हज़ार चौबीस के बीच में आप फॉर्म को भर पाएंगे। पूरी तरह से जो है ऑनलाइन यहाँ से इस पोर्टल के माध्यम से आप फॉर्म को भर पाएंगे। तो इस तरह से आप अपने ज़िले की सबसे पहले नोटिफिकेशन को निकालेंगे। नोटिफिकेशन कैसे निकालना है उसके रिगार्डिंग हमने जानकारी दे दिया हुआ है। वो नोटिफिकेशन निकालने के बाद उसमें कौन कौन से पोस्ट है, क्वालिफिकेशन क्या है, कितना अनुभव मांगे है, सभी चीज़ों को आप फुलफिल करते हैं तब जाकर आपको ऑनलाइन आवेदन करना है। अब ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो कुछ ही जिलों का, जैसे कि मैं बताया कि यहाँ पे देख सकते हैं कि इन्हीं ज़िले से आप आते हैं तो आवेदन कर सकते हैं ऑनलाइन। बाकी आप अदर ज़िले से आते हैं तो नोटिफिकेशन में जो भी चीज़ें मेंशन किया गया है कि ऑफलाइन मेल के माध्यम से, तो उस माध्यम से आपको आवेदन करनी होगी। और आपको बता दें कि आप किसी भी ज़िले से आते हैं, किसी और ज़िले के लिए आवेदन करना चाहते हैं, फिर अदर भी स्टेट से आते हैं तो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, ऑप्शन दिया जाता है, फॉर्म को आप भरते हैं तो। अब यहाँ पे हम बात करते हैं कि फॉर्म को भरने के लिए यहीं पे आपको क्लिक करना होगा। तो आपके सामने इस तरह से जो है इनका पोर्टल देखने को मिलेगा। ध्यान रखिएगा इन पदों पे जो है बहुत सारे लोग जो है पहले से फॉर्म को भर रहे हैं। अगर आपने दस फरवरी दो हज़ार चौबीस से पहले को फॉर्म अप्लाई किया हुआ है तो दोबारा आपको यहाँ पे अप्लाई करने के लिए बोला जा रहा है। तो देख लीजिए, अगर आपने पहले फॉर्म अप्लाई किया हुआ है दस फरवरी दो हज़ार चौबीस से पहले तो आप यहाँ पे दोबारा फॉर्म जरूर भरेंगे। फॉर्म को भरने के लिए क्लिक here to register के बटन पर क्लिक करेंगे, ठीक है। आपके सामने जो यहाँ पे देख सकते हैं कि डिस्ट्रिक्ट अप्लाई का पोस्ट आएगा, तो यहाँ पे किस डिस्ट्रिक्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। जैसे कि मैंने मुंगेर का जो नोटिफिकेशन निकाला हुआ है तो मुंगेर की हम भर के आपको दिखाएंगे। तो इस तरह से मुंगेर का सिलेक्शन हमने कर लिया। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कौन सा पोस्ट के लिए आप फॉर्म भरना चाहते हैं। देख सकते हैं कि यहाँ पे अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग फॉर्म भरना होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि बहुत सारे पोस्ट यहाँ पे देखने को मिल रहा है, जिसमें वन स्टॉप सेंटर वाला भी पोस्ट आपको देखने को मिल रहा है और साथ ही साथ डी एच ई डब्ल्यू वाला, जैसे कि मैंने आपको दिखाया कि यहाँ पे दो प्रकार का नोटिफिकेशन है, ठीक है। तो दोनों के लिए इसी में मर्ज कर दिया गया है। दोनों का जो है आपको पोस्ट यहाँ पे देखने को मिलेगा। इसमें देख सकते हैं कि नाइट गार्ड हो गया वन स्टॉप सेंटर के लिए, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे तो एम टी एस हो गया, डेटा एंट्री ऑपरेटर हो गया, ठीक है। तो ये सारे पोस्ट यहाँ पे है। तो जो भी पोस्ट के लिए आवेदन करना चाहते हैं उसका जो क्वालिफिकेशन है सबसे पहले चेक जरूर कर लेंगे। जैसे कि मान लीजिए मुझे जो है डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए अप्लाई करना है तो मैंने इसका सिलेक्शन किया, ठीक है। अब इसमें हम देखेंगे कि डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए हमें क्या क्वालिफिकेशन मांगा गया है। तो देख सकते हैं कि एक ही पदों पे भर्ती होने वाली है। बोला गया है कि कंप्यूटर IT में आपने स्नातक किया हुआ है और तीन वर्ष का जो है कार्य अनुभव है, जैसे कि सरकारी या फिर गैर सरकारी में, तो आप यहाँ पे फॉर्म को भरेंगे। तो अगर इस क्वालिफिकेशन को फुलफिल करते हैं तो ही आपको फॉर्म को भरना है, ऐसे भरने से कोई फ़ायदा होगा नहीं। तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये आपको सैलरी देखने को मिलेगा। एम टी एस की हम बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं कि एम टी एस का भी आपको पोस्ट देखने को मिलेगा, इसका सिलेक्शन करेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो इसके लिए भी क्वालिफिकेशन आप यहाँ पे चेकआउट कर लेंगे कि अगर आपने किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से दसवीं पास किया हुआ है, तो सॉरी टेन प्लस टू आपने पास किया हुआ है तो फॉर्म को भर सकते हैं। इसमें किसी प्रकार की कोई अनुभव नहीं मांगा गया है, केवल बारहवीं पास पे आपका यहाँ पे आवेदन हो जाएगा। यहाँ पे बारह हज़ार रुपये जो है सैलरी आपको देखने को मिलेगा। तो इस तरह से आप देखेंगे एक ही पोस्ट है, कोई भी फॉर्म को भर सकता है। तो इस तरह से आप चेक करेंगे और उसके अकॉर्डिंग ही आपको फॉर्म को भरना होगा, ठीक है। अब करना क्या है कि यहाँ पे अपना जो है पोस्ट का सिलेक्शन कर लेना है। जैसे कि मैं डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए फॉर्म भर के आपको बताऊंगा, तो इसके हिसाब से ही क्वालिफिकेशन डॉक्यूमेंट आपको देनी होगी आगे चल के। जो भी पोस्ट सेलेक्ट करेंगे उसके हिसाब से ही आपको देना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे एप्लीकेंट का नेम लिखूंगा, फिर father, mother name, date of birth, सभी जो है मैट्रिक के सर्टिफिकेट के अनुसार आपको लिखना है और इसमें मिस्टर, मिसिस वगैरह वगैरह नहीं लगाना है। फिर यहाँ पे एक ईमेल आईडी लिखना है, मोबाइल नंबर लिखेंगे तो इस मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, ओटीपी मंगाकर इसको वेरीफाई कर लेंगे। फिर यहाँ पे देख सकते हैं बिहार से हैं तो बिहार ही बताएंगे, अदर स्टेट से हैं तो अदर स्टेट का भी सिलेक्शन करेंगे। यहाँ पे स्टेट सेलेक्ट करने का आपको ऑप्शन मिलेगा जिसका सिलेक्शन कर सकते हैं। लेकिन आप बिहार से हैं तो बता देंगे कि हाँ बिहार से हैं, आपको रिजर्वेशन का लाभ यहाँ पे देखने को मिल जाएगा कि आप कौन से कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं। तो जो भी कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे उसके हिसाब से ही आपको सर्टिफिकेट देना होगा, जो कि हम आपको आगे बताएंगे, ठीक है। यहाँ पे होम डिस्ट्रिक्ट बताएंगे कि आपका होम डिस्ट्रिक्ट कहाँ है। फिर यहाँ पे जेंडर बताएंगे कि मेल है कि फीमेल है। उसके बाद आपके आधार पे नेम क्या है वो बतानी है। फिर आधार पे ईयर ऑफ बर्थ क्या है वो बतानी है। आधार नंबर क्या है इसको बतानी है। यहाँ पे वैलिडेट करेंगे तो यहाँ पे वैलिडेट हो जाएगा। यहाँ पे इसको वैलिडेट करेंगे तो ये जो है ग्रीन हो जाएगा, आपका जो है वैलिडेट हो जाएगा। फिर यहाँ पे कैप्चा को फिल करना है और उसके बाद एग्री करना है। एग्री करने के बाद रजिस्टर के बटन पे क्लिक करना है। अब आपका जो है रजिस्ट्रेशन है यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा और आपको जो है यूजर आईडी यहाँ पे मिल जाएगा। लेकिन पासवर्ड जो है खुद से यहाँ पे सेट करना होगा, तो इसके लिए click here to set password के बटन पर क्लिक करेंगे। पासवर्ड आपको बताते हैं कि कम से कम जो है आठ कैरेक्टर में होनी चाहिए। जैसे कि आपका नाम राम है तो राम लिखेंगे, एक डायरेक्ट या फिर कुछ भी स्पेशल कैरेक्टर लगा सकते हैं और एक दो तीन चार पाँच जो भी लगाना चाहते हैं आप लगा सकते हैं, ठीक है। उस पासवर्ड को यहाँ पे डालेंगे, फिर उसी पासवर्ड को रिकन्फर्म करके यहाँ पे डालेंगे, यानी कि दोबारा इंटर करना है। यहाँ पे कैप्चा नज़र आ रहा है, इस कैप्चा को आपको फिल करना है यहाँ पे और सेट पासवर्ड के बटन पे आपको क्लिक करना है। अब आपके नंबर पे जो है दोबारा ओटीपी सेंड किया गया है, ओटीपी डालेंगे, सेव के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो पासवर्ड है ना यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। अब आपको जो भी यूजर आईडी मिला हुआ है उसको यहाँ पे डालेंगे, खुद से आपने जो भी पासवर्ड क्रिएट किया हुआ है उसको यहाँ पे डालेंगे, कैप्चा को फिल करेंगे, लॉगिन के बटन पर क्लिक करेंगे। देखिए जैसे ही लॉगिन करेंगे ना तो आपके सामने जो है कुछ इस तरह से डैशबोर्ड खुलेगा, जहाँ पे आपका जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है पहले से ही फिलअप रहेगा। आपको यहाँ पे पर्सनल डिटेल सबसे पहले फिल करना है और उसके बाद जो भी डिटेल्स है वो सभी आपको एक एक करके फिल करनी होगी। तो सबसे पहले हम पर्सनल डिटेल्स के बटन पर क्लिक करते हैं। पर्सनल डिटेल्स में कुछ जानकारी जो है पहले से ही फिलअप रहेगा, जैसे कि कौन से डिस्ट्रिक्ट के लिए आपने अप्लाई करने के लिए सिलेक्शन किया हुआ है और पोस्ट कौन सा सिलेक्शन किया हुआ है, इसमें आप छेड़छाड़ नहीं कर सकते हैं। बाकी आपका नाम, फादर नेम, मदर का नेम ऑटोमेटिकली यहाँ पे जो अपने रजिस्ट्रेशन करते समय दिया हुआ है ले लिया हुआ है।
यहाँ पे अपना जो है मैरिटल स्टेटस बताना है कि आपका शादी हुआ है कि नहीं हुआ है, ठीक है। उसके बाद इसमें ज़्यादा कुछ आपको बताने की आवश्यकता नहीं है। नीचे आएंगे तो यहाँ पे अपना जो भी एड्रेस है, जो कि करस्पोंडेंस एड्रेस है, वो अपना एड्रेस यहाँ पे लिखेंगे, जैसे कि भील हो गया, पोस्ट हो गया, जो भी आपका प्रॉपर एड्रेस होता है उसको टाइप करेंगे। और लास्ट में यहाँ पे पिन कोड भी आपको टाइप करना होगा। अगर आपका परमानेंट सेम है तो आप यहाँ पे टिक कर देंगे तो दोनों सेम हो जाएगा, अलग अलग है तो अलग अलग दोनों को भरेंगे, ठीक है। उसके बाद अपना जो है ब्लड ग्रुप बताएंगे कि आपका जो है कौन सा ग्रुप है ब्लड का, हालांकि नहीं है तो चेक करवा लीजिएगा, मैंडेटरी है आपको देना। उसके बाद आपके पास कोई पहचान चिन्ह है, जैसे कि कटका हो गया, तिल का हो गया, उसकी जानकारी यहाँ पे लिख देंगे कि हाँ मेरे पास मोल का या फिर कट का निशान है, तो उसकी जानकारी यहाँ पे भरेंगे। उसके बाद इसको सेव करेंगे, गो टू होम के बटन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का डिटेल्स यहाँ पे डालना है, तो इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे क्वालिफिकेशन की सभी जानकारी आपको भरना होगा। अब यहाँ पे देखिएगा तो मैट्रिक से लेकर और भी कोई आपके पास क्वालिफिकेशन है उसकी भी जानकारी यहाँ पे डालने के लिए बोला गया है, लेकिन आपके पास जो क्वालिफिकेशन होगा वही आपको फिलअप करना है। सबसे पहले तो मैट्रिक बताना है कि आपने जो है कौन से बोर्ड से पास आउट किया हुआ है। फिर यहाँ पे इंस्टीट्यूट या फिर कॉलेज का नेम, जैसे कि मैट्रिक आपने कौन से स्कूल से पास किया हुआ है उस स्कूल का नाम यहाँ पे लिखेंगे। सब्जेक्ट में बताएंगे कि आपने जो है कौन से सब्जेक्ट से, जैसे कि मान लीजिए संस्कृत हो गया, कई सारे लोग उर्दू से भी करते हैं, ठीक है। तो अपना जो भी है वो बताएंगे कि आपने जो है मैट्रिक कौन से सब्जेक्ट से पास किया था, फिर कब पास किया था उसकी जानकारी यहाँ पे बताएंगे। ऑटोमेटिकली आप तो मिलेगा नहीं, सिलेक्ट करना पड़ेगा। यहाँ पे जो है परसेंटेज बताना है कि आपने जो भी अंक था उसमें से कितना परसेंट आप प्राप्त किए हुए हैं, उसको आप यहाँ पे कैलकुलेट करके डाल देंगे। फिर यहाँ पे इंटर का भी डालना मैंडेटरी है क्योंकि ज़रूरी है। तो इंटरमीडिएट आपने कौन से बोर्ड यूनिवर्सिटी से पास किया हुआ है, उसका कॉलेज का नाम क्या है, आपने साइंस आर्ट्स कॉमर्स से किया हुआ है जिसकी जानकारी बताएंगे। फिर यहाँ पे सब्जेक्ट बताएंगे कि इंटर में आपने कौन कौन से सब्जेक्ट से पास आउट किया हुआ है, कब यहाँ पे पास आउट किया हुआ है, इसकी भी जानकारी देखने को मिलेगा और परसेंटेज यहाँ पे बताएंगे। फिर यहाँ पे ग्रेजुएशन में देखेंगे तो जिस पोस्ट के लिए मैं अप्लाई कर रहा हूँ उसमें बैचलर इन कंप्यूटर IT ही मांगा गया है। जैसे कि आप देखेंगे नोटिफिकेशन को तो इसमें साफ साफ बोला गया है कि जो भी डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए फॉर्म को भरेंगे उनको जो है कंप्यूटर IT में स्नातक होनी चाहिए और तीन वर्ष का अनुभव भी यहाँ पे बोला गया है, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे तो वही आपको बैचलर इन कंप्यूटर IT का ही ऑप्शन मिलेगा। तो इसकी जानकारी आपको बताना है कि आपने जो है ग्रेजुएशन कौन से बोर्ड इंस्टीट्यूट से किया हुआ है। फिर यहाँ पे सब्जेक्ट बताएंगे और कब आपने पास किया हुआ है उसकी जानकारी बताएंगे और परसेंटेज यहाँ पे बताएंगे। अगर आपने पीजी किया हुआ है तो उसकी जानकारी डाल सकते हैं, नहीं किए हैं तो आप इसको छोड़ भी सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके बाद अगर आपने पीएचडी किया हुआ है तो उसकी भी जानकारी भर सकते हैं, नहीं की है तो छोड़ सकते हैं। एनी अदर कोई आपके पास क्वालिफिकेशन है तो बता सकते हैं। कंप्यूटर का नॉलेज है तो आप बता सकते हैं, आपको प्रीफरेंस मिलेगा कंप्यूटर का नॉलेज होगा तो। तो आपने कौन सा कोर्स किया हुआ है, कोर्स का नाम लिखेंगे और ड्यूरेशन बताएंगे। जैसे कि आपने डीसीए किया होगा तो सिक्स मंथ का, या डीसीए किया होगा तो एक साल का, या फिर आपने कंप्यूटर में स्नातक किया होगा तो तीन साल का, बीटेक किए हैं तो चार साल का। तो इस तरह से आप बता देंगे जो भी आपका कोर्स का नेम होगा उसकी जानकारी भरेंगे और यहाँ सेलेक्ट करेंगे। नहीं है तो इसको छोड़ भी सकते हैं, फॉर्म भर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है, लेकिन होगा तो दे देंगे तो आपको प्रीफरेंस मिलेगा।
उसके बाद सेव करेंगे। सेव करने के बाद डाटा सेव होगा, फिर यहाँ पे गो टू होम के बटन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद अनुभव की जानकारी आपको डालना है कि जो भी आपके पास एक्सपीरियंस है उसकी जानकारी भरने के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे आपने जो है कहाँ काम किया हुआ है, ठीक है, आपका पोस्ट क्या था, कब से कब तक आप काम किए हुए हैं, किस प्रकार का काम किए हुए हैं और आपका ऑर्गेनाइजेशन टाइप क्या था, यानी कि आपने गवर्नमेंट के अंतर्गत काम किया हुआ है या फिर रजिस्टर जो नॉन गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट होता है उसके अंतर्गत काम किया हुआ है। क्योंकि नोटिफिकेशन को देखेंगे तो इसमें बोला गया है कि आपका जो है डेटा प्रबंधन प्रक्रिया, दस्तावेजीकरण और वेब आधारित रिपोर्टिंग प्रारूप आदि में सरकारी या फिर गैर सरकारी IT आधारित संगठनों के साथ तीन वर्ष का कार्य अनुभव होना यहाँ पे जरूरी है। तो उसी की जानकारी आपको भरना होगा क्योंकि इसमें अनुभव मांगा गया है, आपको देना होगा, ठीक है। तो बताएंगे कि आपने जो है कहाँ से किया हुआ है और सभी जानकारी को भरेंगे। और भी कोई आपके पास अनुभव है, जैसे कि मान लीजिए आपने दो जगह तीन जगह काम किया हुआ है जो तीन वर्ष आप, आप पूरा करेंगे, तो आप और भी एक्सपीरियंस यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे इसको भी सेव करेंगे, गो टू होम के बटन पर क्लिक करेंगे। अब इसके बाद जो है लैंग्वेज प्रीफरेंसी आपको देना होगा कि आपके पास जो है कौन कौन सा लैंग्वेज की जानकारी है, तो इस पर आप क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर आप इंग्लिश पढ़ना जानते हैं, लिखना जानते हैं और समझते हैं तो यहाँ पे टिक कर देंगे। इंग्लिश अगर आप सॉरी हिंदी अगर आप पढ़ना जानते हैं, राइट करना जानते हैं, समझते हैं तो यहाँ पे टिक कर देंगे। अदर कोई भी लैंग्वेज आप जानते हैं तो यहाँ पे उसको बता के बता सकते हैं कि आप उसको समझते हैं कि नहीं, ठीक है। इसको भी यहाँ पे सेव करेंगे और गो टू होम के बटन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे मान लीजिए कोई को आप रेफरेंसेस देना चाहते हैं, आपके घर में कोई या फिर आपके रिश्तेदार में कोई काम करते हैं, उनका रेफरेंस आप यहाँ पे ले सकते हैं, जिसमें दो लोगों का जो है रेफरेंस आपको देना पड़ सकता है, जिसमें उनका नाम लिखेंगे, उनका क्या पोस्ट है, कौन से ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं, उनका फ़ोन नंबर क्या है, मेल आईडी क्या है। हालांकि ये डालना मैंडेटरी नहीं है, आप इसको छोड़ भी सकते हैं। अगर कोई होगा ऐसा पर्सन जो कि ऑलरेडी काम करता है तो उसका प्रीफरेंस आप यहाँ पे रेफरेंस सॉरी रेफरेंस आप यहाँ पे ले सकते हैं, ठीक है। तो इसको भी सेव करेंगे, गो टू होम के बटन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपको जो है फोटो और सिग्नेचर अपलोड करना है, तो इस पर आप क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले जो आपका फोटो होना चाहिए ना, पासपोर्ट साइज होना चाहिए जो कि क्लियर होना चाहिए, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और बाकी आपका जो साइज होना चाहिए पचास के बी से कम होनी चाहिए। यहाँ पे क्लिक करेंगे, जहाँ भी आपका फोटो है सिलेक्शन करेंगे, अपडेट फोटो के बटन पर क्लिक करेंगे, आपका जो फोटो है ना यहाँ पे अपलोड हो जाएगा। इस तरह से सिग्नेचर भी अपलोड करेंगे जो कि बीस के बी से कम होनी चाहिए। क्लिक करेंगे, जहाँ भी आपका सिग्नेचर है सेलेक्ट करेंगे, अपडेट करेंगे, इस तरह से सिग्नेचर भी आपका अपडेट हो जाएगा। गो टू होम के बटन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपको जो है डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, तो इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे ध्यान रखिएगा, डॉक्यूमेंट अपलोड करते समय कुछ इंस्ट्रक्शन है जो आपको ध्यान देना है। सबसे पहले आपका जो डॉक्यूमेंट होना चाहिए ना, ब्लैक एंड व्हाइट में जो है स्कैन करना होना चाहिए, ठीक है। जो भी आपका डॉक्यूमेंट आप अपलोड करेंगे ब्लैक एंड व्हाइट में स्कैन करिएगा। और स्कैन करते समय ध्यान रखिएगा कि फोटो कॉपी करा के उस पर जो है सेल्फ अटेस्टेड आपको करना है, यानी कि सिग्नेचर करना मैंडेटरी है, नहीं तो फिर आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। तो सभी डॉक्यूमेंट का फोटो कॉपी करा के उस पर सिग्नेचर करेंगे। सिग्नेचर करने के बाद उसको ब्लैक एंड व्हाइट में स्कैन करेंगे जो कि पीडीएफ में होनी चाहिए।
चार सौ के बी से कम होनी चाहिए फाइल साइज, ठीक है। तो इस तरह से डॉक्यूमेंट को अपलोड करेंगे। अब यहाँ पे देखिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना है, ध्यान दीजिए। सबसे पहले तो आपको मैट्रिक का सर्टिफिकेट और मार्कशीट दोनों अलग होता है, उसको यहाँ पे अपलोड करना है और उसका सर्टिफिकेट नंबर भी यहाँ पे लिखना है। फिर यहाँ पे इंटरमीडिएट का सर्टिफिकेट और मार्कशीट आपको अपलोड करना है, यहाँ पे उसका सर्टिफिकेट नंबर भी लिखना है। फिर ग्रेजुएशन आपने जो आईटी से किया हुआ है, जैसे कि हम डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए फॉर्म भर रहे हैं, तो ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट और मार्कशीट यहाँ पे आपको अपलोड करना है। अगर आपके पास पोस्ट ग्रेजुएशन का नहीं है तो आप छोड़ सकते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन का मार्कशीट नहीं है तो इसको छोड़ सकते हैं। फिर यहाँ पे देखिए जो भी आपका कैटेगरी है, जैसे कि मान लीजिए एस सी एस टी है तो आपको कास्ट सर्टिफिकेट लगाना है। अगर आप मान लीजिए बी सी बी सी से आते हैं तो आपको एन सी एल यानी कि नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट लगाना है, और ई डब्ल्यू एस से आते हैं तो आपको जो है ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट लगाना है। तो देख लीजिएगा आप कौन से कैटेगरी से फॉर्म को भर रहे हैं, उसी के हिसाब से अपना जो है कैटेगरी सर्टिफिकेट यहाँ पे जाति सर्टिफिकेट अपलोड करना है। फिर यहाँ पे बिहार से हैं तो रेसिडेंटल सर्टिफिकेट आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा। अगर यदि लागू है तो आप लगा सकते हैं, नहीं है तो छोड़ सकते हैं। अदर स्टेट से फॉर्म भरेंगे तो नहीं देना है, लेकिन बिहार से हैं तो आपको देना पड़ेगा। फिर यहाँ पे लास्ट सैलरी स्लिप, मान लीजिए आप अनुभव के आधार पे फॉर्म को भर रहे हैं तो उसका जो भी लास्ट सैलरी स्लिप है आपको यहाँ पे देना होगा। एक्स्ट्रा कोई क्वालिफिकेशन है तो उसको भी बता सकते हैं। आपके पास एक्सपीरियंस का जो सर्टिफिकेट है उसको अपलोड करना पड़ेगा, और एनी कोई अदर डॉक्यूमेंट है तो उसको भी आप यहाँ पे बता सकते हैं। तो सभी जो है यहाँ पे चूज फाइल पर क्लिक करके डॉक्यूमेंट को अपलोड करके यहाँ पे सेव के बटन पर क्लिक करना होगा, तो आपका डॉक्यूमेंट भी यहाँ पे अपलोड हो जाएगा। लास्ट में जो है फॉर्म को आपको फाइनलाइज करना है और उसके बाद आपको इसको फाइनल सबमिट कर देना है, और सबमिट करने के बाद जो भी प्रिंट आउट निकलेगा ना उसको अपने पास सुरक्षित रखना है। साथ ही साथ जो भी डॉक्यूमेंट आप यहाँ पे अपलोड करेंगे वो सभी को जो है यहाँ से व्यू भी कर सकते हैं कि आपने कौन से डॉक्यूमेंट में कौन से डॉक्यूमेंट को अपलोड किया हुआ है, जिससे पता चला लगेगा कि हाँ आपने सही डॉक्यूमेंट अपलोड किया है कि नहीं किया है। तो इस तरह से जो है फॉर्म को भरना है और लास्ट में आपका प्रिंट आउट निकाल कर जरूर अपने पास सुरक्षित रख लेंगे। फॉर्म को भरने के बाद ध्यान रखिएगा कि इसमें जो है किसी प्रकार की कोई भी एग्जाम नहीं होगा। इसमें जो है इंटरव्यू के लिए जो इसकी ऑफिशियल एनआईसी वाला पोर्टल है वहाँ पे सूचना दी जाएगी, नहीं तो आपके मेल आईडी पे सूचना दी जाएगी कि आपका जो इंटरव्यू कहाँ होने वाला है, उसमें जाकर आपको इंटरव्यू देना होगा। इंटरव्यू के बेसिस पे ही आपका सिलेक्शन किया जाएगा। किसी प्रकार जो है डाक के माध्यम से आपको सूचना नहीं दी जाएगी और उसमें जो भी अंक प्राप्त करेंगे उसके हिसाब से ही आपका यहाँ पे जॉब आपको उपलब्ध कराई दी जाएगी।
तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो है सभी जानकारी को बहुत ही आसान भाषा में समझाने की कोशिश किया हुआ है कि जो भी भर्ती आई हुई है उसके लिए आप अगर जहां से ऑनलाइन आवेदन हो रहा है उस जिले के अंतर्गत आते हैं तो ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। बाकी आप अपने जिले का नोटिफिकेशन को रीड आउट करेंगे, उसमें जिस भी प्रकार से आवेदन मांगी गई है उसके हिसाब से आपको आवेदन करनी होगी। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को जरूर लाइक करेंगे। आपके मन में कोई भी सवाल होगा इस वीडियो से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। जहाँ तक मेरी नॉलेज होगी आपको बताने की कोशिश की जाएगी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।